एक ओवर में छह छक्के मारने वाले युवराज सिंह, दो दो वर्ल्ड कप टीम इंडिया को जिताने वाले युवराज सिंह आज डगआउट में बैठे हुए हैं मायूस। कप्तान को कह रहे हैं कि भाई मुझे भी बैटिंग करा दो, मैं आज भी मैच जिता सकता हूं। लेकिन नहीं, युवराज पैड पहनकर डगआउट पर बैठे रहे और एक एक करके सबके बल्लेबाजी आती रही। इससे अच्छा होता कि युवराज सिंह अपना बोरिया बिस्तर ही बांध लेते, लेकिन इस तरीके की बदतमीजी बर्दाश्त नहीं। फिलहाल इस पूरे मामले में गौतम गंभीर से भी हम बात करेंगे कि कैसे टीम इंडिया के इतने दिग्गज बड़े बड़े खिलाड़ियों के साथ इस आईपीएल में ऐसा हो रहा है। अगर आपको लगता है कि युवराज सिंह आपके बेस्ट इलेवन में है तो आपको युवराज को पूरा मौका भी देना होगा सही जगह पे बल्लेबाजी करते हुए। चलिए सीधा चलते हैं, गौतम गंभीर हमारे साथ है इस पूरे मामले में बात करने के लिए। गौतम, मेरा सवाल आपसे यही कि अगर बेस्ट इलेवन में युवराज सिंह है तो उनको सही जगह पे क्यों नहीं खिलाते हैं, क्यों मुश्किलें बढ़ाई जा रही है युवराज सिंह के लिए?
देखिए, ये फॉर्मेट ऐसा है कि आप आ, मुश्किल फॉर्मेट है कि आपको अगर आप अच्छे फॉर्म में नहीं है तब भी आपको हर बॉल पे रन बनाना है। इनफैक्ट रन ही नहीं बनाना, अच्छी स्ट्राइक रेट से क्रिकेट खेलनी है। ये ऐसा फॉर्मेट नहीं है कि टेस्ट क्रिकेट या वनडे फॉर्मेट की आप जाके टाइम ले सकते हैं। सिर्फ एक सौ बीस बॉलें, एक सौ बीस बॉलों में कई बार आप उस रिदम में होते हो कि जब आप अच्छे रिदम में होते हो तो आप बहुत ज़्यादा रन बनाते हो, और जब आप अच्छे रिदम में नहीं होते तो कई बार आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है इस फॉर्मेट में रन बनाना। और यही इस फॉर्मेट की ब्यूटी है। अगर आप देखें समर लाइक के एल राहुल, उन्होंने अच्छा स्टार्ट किया टूर्नामेंट, वो अभी तक अच्छा खेलते आए हैं। कई बार ऐसा होता है कि आप टूर्नामेंट अच्छा नहीं स्टार्ट करते, अच्छे लय में नहीं होते, तो कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है इस फॉर्मेट में वापस फॉर्म में आना। तो ये मुश्किल आ, मुश्किल फॉर्मेट है, इतना आसान फॉर्मेट नहीं है। लोगों को लगता है कि टी ट्वेंटी है, जाओ और हर बॉल पे मारो, पर जब आपका कॉन्फिडेंस इतना हाई नहीं होता तो बहुत मुश्किल है हर बॉल पे मारना और तेज़ी से रन बनाना। I am sure Yuvraj Singh बहुत क्वालिटी प्लेयर हैं, I think one of the best one day cricketers India ever had, और it is just the phase. और इतना I think critical नहीं होना चाहिए। लोग हमारे यहाँ पर बहुत जल्दी बहुत लोगों के लिए क्रिटिकल क्रिटिकल हो जाते हैं और एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा हाई रहती है। Ultimately I think he is a quality player and everyone goes through this kind of patch.
Gautam Gautam critical तो हैं और फैन से ज्यादा, हम मीडिया से ज्यादा क्रिटिकल लग रहा है फिलहाल पंजाब की टीम है, मगर इतने प्रेशर में क्यों है युवराज सिंह? क्या वो वापसी कर पाएंगे?
टफ चाहे वो युवराज सिंह हो, चाहे वो कोई भी हो, I think चाहे वो पुराना खिलाड़ी हो चाहे वो नए खिलाड़ी हो, हर इंसान के ऊपर सेम तरीके का प्रेशर है। आपको अल्टीमेटली ग्राउंड में जाना है और परफॉर्म करना है। ऐसा नहीं है कि युवराज सिंह के लिए कुछ अलग प्रेशर है या कुछ अलग क्रिकेट है, या फिर ऐसा नहीं है कि जो नया खिलाड़ी आएगा उसके लिए बिल्कुल अलग क्रिकेट है। अल्टीमेटली आप मैच में जाओगे, अल्टीमेटली आपकी जो परफॉर्मेंस है वही आपको वही आपके बारे में बात करनी चाहिए। तो सेम प्रेशर सबके लिए, चाहे वो युवराज सिंह हो, चाहे वो हरभजन सिंह हो, चाहे वो मैं हूँ, चाहे वो I think कोई भी नया खिलाड़ी हो, तो प्रेशर सबके लिए सेम है। अल्टीमेटली परफॉर्मिंग आर्ट है, आप अगर फील्ड में जाओगे और परफॉर्म करोगे तो लोग वाह वाह करेंगे, नहीं करोगे तो ऑब्वियसली आप क्रिटिसिज्म आपको मिलेगा।
सही कहा गौतम गंभीर ने, प्रेशर सब पे होता है। प्रेशर तो फिलहाल विराट कोहली पर भी है जीत का, लेकिन वो जीत की तैयारी कैसे करते हैं, वो बहुत वजनदार प्रेशर है उन पे, तो उतना ही वजन उठा के वो तैयारी भी करते हैं।
जीत के लिए विराट की गुप्त ट्रेनिंग। मैच से दो घंटे पहले विराट का पावर मंत्र। हमारी बस जब मैच के लिए ग्राउंड की ओर निकलने वाली होती है, उससे आधे घंटे पहले विराट जिम में प्राइमिंग सेशन करते हैं। ये ओलंपिक वेट लिफ्टिंग की तरह होता है। ये तैयारी अलग है, लेकिन विराट के लिए काम करती है। इससे strength, speed, power, balance, core stability, flexibility और बॉडी कंपोजिशन हासिल करने में मदद मिलती है। ओलंपिक वेट लिफ्टिंग दो तरीके से होता है, जिसमें स्नैच और क्लीन एंड जर्क शामिल है। मैच से पहले इस एक्सरसाइज से विराट की मसल को ताकत मिलती है, जिससे वो लंबे शॉट्स लगा सकते हैं। विराट के रिस्ट को मजबूती मिलती है ताकि वो ऑन साइड पर ज्यादा कड़क शॉट लगा सके। यही नहीं, कोर स्ट्रेंथ बढ़ने की वजह से विराट तेजी से रन चुरा सकते हैं। दरअसल विराट की टीम फिलहाल दस अंक के साथ छठे स्थान पर है। अगर बेंगलोर आज मैच जीत जाएगी तो उनके बारह अंक हो जाएंगे।
गौतम, सुना आपने कि मोइन अली ने क्या कहा विराट कोहली और उसके ट्रेनिंग के बारे में। आपका क्या मानना है ट्रेनिंग को लेकर, और क्या वाकई में मैच से पहले इतनी रिगरस ट्रेनिंग करनी चाहिए?
I think सब, I don't think so सिर्फ विराट कोहली उठाते हैं, बहुत बाकी लोग भी उठाते हैं। तो मोइन अली, मुझे नहीं पता, मोइन अली शायद खुद उठाते हैं नहीं उठाते, उनका मुझे नहीं पता, बट ऐसा नहीं कि सिर्फ विराट कोहली ही मैच से पहले वेट्स उठाते हैं, बहुत बाकी खिलाड़ी भी मैच से पहले वेट्स उठाते हैं।
चलिए, सुना आपने कि विराट कोहली की ट्रेनिंग के बहुत ज्यादा फायदे होते हैं, लेकिन हम आपको ये सेट बार बार इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि आपको याद दिलाना चाहते हैं कि टीम इंडिया के सबसे बड़े प्लेयर, व्हाइट बॉल के सबसे बड़े प्लेयर युवराज सिंह के साथ इस आईपीएल में क्या क्या हो रहा है। आप देख रहे हैं twenty twenty का किंग कौन, और आपको बता दें आज है मुकाबला हैदराबाद और बैंगलोर का। गौतम गंभीर हमारे साथ लगातार बने हुए हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह कि कैसे पहुंचेगी बैंगलोर प्लेऑफ में। आज का मैच जीतकर बारह अंक हासिल कर लेगी आरसीबी। राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ आखिरी मैच जीतना पड़ेगा आरसीबी को बैंगलोर को आज, और राजस्थान के खिलाफ बड़े अंतर से जीतना पड़ेगा। रन रेट का आखिरी में जरूर आएगा। मुंबई से भी अपना रन रेट उनको ऊपर रखना होगा, क्योंकि आपको बता दें कि मुंबई भी एक और टीम है जो पहुंच सकती है। मुंबई का आखिरी मैच दिल्ली डेयरडेविल से है और वो अपना आखिरी मैच बड़े अंतर से ना जीते और आखिरी मैच में पंजाब हार जाए। इतने सारे गणित हैं कि बैंगलोर को प्लेऑफ में पहुंचने के लिए, लेकिन फिर भी सबको उम्मीद यही कि आरसीबी पहुंच जाएगी। गौतम गंभीर हमारे साथ है। गौतम, क्या लग रहा है आपको, कौन सी वो चार टीमें होंगी जो प्लेऑफ हो जाएंगी? दो तो पहुंच गई है, आखिरी दो और कौन?
देखिए, अभी बहुत मुश्किल है कहना because table बिल्कुल ओपन है और जिस तरीके से कल मुंबई खेली, ऑब्वियसली अगर चौदह पॉइंट पे कोई टीम पहुंचेगी तो मुंबई का सबसे अच्छा चांस है। उनको एक और मैच खेलना है दिल्ली डेयरडेविल्स के अगेंस्ट, तो मुझे लगता है जिस तरीके की उनकी रन रेट है, अगर चौदह पे कोई भी टीम पहुंचती है तो ऑब्वियसली मुंबई का बेस्ट चांस है।
मुंबई का बेस्ट चांस कह रहे हैं गौतम गंभीर। बहुत बहुत शुक्रिया गौतम आपका। लेकिन सबकी नजरें रहेंगी आज मैच में, जहां पर सबको उम्मीद की विराट भी क्वालिफाई कर जाएं।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।